कई जटिल सर्जरी को अंजाम दे चुका मधेपुरा के जेएनकेटी मेडिकल कॉलेज के समीप अवस्थित पाटलिपुत्र अस्पताल एक बार फिर चर्चा में है। दरअसल हाई डायबिटीज और पाँव में अल्सर से पीड़ित एक महिला का सफलता इलाज कर महिला को पाटलिपुत्र अस्पताल ने नई ज़िंदगी दी है। सुपौल के किशनपुर अंतर्गत तुलापट्टी वार्ड चार निवासी महिला बबीता देवी अंकराटोल डायबिटीज़ से तो पीड़ित थी ही, साथ ही दाहिने पाँव में भी अगरबत्ती से जल जाने से हुए घाव ने विशाल रूप ले लिया था। ऐसे में परिजनों ने इन्हें पटना, दरभंगा, पूर्णिया सहित अन्य शहरों के बड़े अस्पतालों में दिखाया, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं हुआ। जहाँ मरीजों का, मरीज़ के परिजनों का कहना है कि पाटलिपुत्र अस्पताल के निदेशक और प्रसिद्ध डॉक्टर संतोष कुमार ने बताया कि आजकल आमतौर पर डायबिटीज़ हर घर की बीमारी हो गई है। इस महिला को अंकराटोल डायबिटीज़ और डायबिटिक फ़ूड इंफेक्शन था, जो जो अल्सर का रूप ले चुका था। हमारी टीम ने इस केस की चुनौती के रूप में लिया। टीम द्वारा इसकी सर्जरी भी की गई। उन्होंने बताया कि अल्सर अब हीलिंग फॉर्म में आ चुका था। वहीं डायबिटीज़ भी अब अंडर कंट्रोल।
ये बबीता देवी जो 35 साल की है और ये फूलापत्ती की रहने वाली है। ये मेरे पास करीब छः सात दिन पहले आई और इसका जो कंप्लेन था वो था uncontrolled diabetes. Diabetes blood sugar 400, 500, साढ़े पाँच सौ ऐसे इसका था। उसके बाद दूसरा कंप्लेन था इसका पाँव में अल्सर, लेफ़्ट फुट में में अल्सर, लेफ़्ट फीट में अल्सर और नॉन हीलिंग अल्सर था वो, जिसके लिए ये काफ़ी जगह भी गई है, जैसा कि ये खुद ही बताएगी। मुझे बताया कि दरभंगा से इसका इलाज चल रहा था, फिर पूर्णिया गई, पटना गई, फिर लोकल भी बहुत जगह में गई हैं कोसी रेंज में। तो इतना करने के बाद जब मैंने इसको देखा तो इसकी डायग्नोसिस बनी diabetic uncontrolled diabetes plus diabetic foot infection, जिसको डीएफआई बोलते हैं। डीएफआई का मतलब होता है डायबिटिक फुट इन्फेक्शन। और इसके बहुत सारे कारण होते हैं डायबिटिक फुट इन्फेक्शन के। और पहले तो मैं ये बता दूँ आप लोगों को, ये जो डायबिटीज़ है ये वर्ल्ड में ये एक इम्यूनो कॉम्प्रोमाइज़ के लिए सबसे कॉमन कारण हो चुका है पूरे विश्व में। और जो अगर हम डाटा पे चलें तो एक अलग अलग आंकड़ा है इसका, लेकिन आने वाले 15 से 20 साल में आपके more than 35 to 40 percent world का पॉपुलेशन डायबिटीज़ से मैनिफेस्ट कर जाएगा, अगर हम इस पे अच्छे से अवेयर ना हुए तो। दूसरी बात रही कॉम्प्लिकेशन की, तो डायबिटीज़ जो है, डायबिटीज़ के बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, जैसे कि रीनल डिजीज़ है, किडनी में प्रॉब्लम, हार्ट में प्रॉब्लम। कोई भी डायबिटिक पेशेंट अगर स्मोक करता है तो उसको डबल हार्ट अटैक होने की संभावना है। डायबिटीज़ पेशेंट जैसे कि वेसल्स में अगर थ्रोम्बोसिस हो गया तो आँख सड़ने की संभावना है, आँख में आँख लॉस करने की संभावना है, ब्रेन में अटैक होने की संभावना है।
और फिर वेस्कुलर डिजीज, वेसल्स भी जा सकता है जिससे लिम्ब काटने की ज़रूरत पड़ सकती है। बोन स्किन में इन्फेक्शन जो सेलुलाइटिस जिसको बोलते हैं, वो धीरे धीरे जाके वो अपना रूप लेता है। और NICE and W H O, ये स्पेशली इंटर्न के लिए है कि NICE and W H O grading system होता है जिसे हम ग्रेड करते हैं। कभी कभी ये बोन को इन्फेक्ट करके ऑस्टियोमाइलाइटिस कर देता है। ऑस्टियोमाइलाइटिस करने के बाद इसका ये स्थिति होता है कि हमें बोन की बायोप्सी भी लेनी पड़ सकती है या, या बोन पाँव काटना पड़ सकता है। पेरिफेरल वेस्कुलर डिजीज होने के बाद अगर पाँव काला पड़ जाए, सड़ जाए, हमको पाँव काटने की भी संभावना आ सकती है। ये, ये इस पेशेंट की सिम्टम ये थी।
इस पेशेंट में क्या सिम्टम्स था सर?
ये तो डायबिटीज़ का मैंने एक आपको एक होलिस्टिक पिक्चर दिया मैंने। इस डायबिटिक पेशेंट का अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़, जैसा कि मैंने बताया, अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ और डायबिटिक फुट इन्फेक्शन था। डायबिटिक फुट अनकंट्रोल्ड डायबिटीज़ के बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे कि मान लीजिए प्रॉपर इंसुलिन नहीं लेना, प्रॉपर डायबिटिक डाइट नहीं लेना, फिजिकल एक्टिविटीज़ नहीं करना, या आप जो टैबलेट आपको दिया जा रहा है वो टैबलेट रेजिस्टेंट है, वो रिसेप्टर लेवल पे काम नहीं कर रहा है, उस लेवल पे हम इंसुलिन पे आते हैं। तो ये टैबलेट पे चल रही थी, ज़रूरी नहीं कि टैबलेट काम करे। तो एक तो ये था। दूसरा डायबिटिक फुट इन्फेक्शन था। यूजुअली स्टेफ, अब मैं इंटर्न के लिए फिर से बोलूँगा, यूजुअली स्टेफाइलोकोकस, स्ट्रेप्टोकोकस और सुडोमोनास का हैवी ग्रोथ इन्फेक्शन होता है, लेकिन मेरे पेशेंट में क्लेबसिएला का हैवी ग्रोथ था जो कि मैंने कल्चर सेंसिटिविटी में कराया। कराने के बाद मैंने देखा कि इसको आ, पस जो है इसके फीट के लेयर्स में जमा था, फीट के मल्टीपल लेयर्स होते हैं जमा था, जिसका बेस्ट इन्वेस्टिगेशन होता है M R I, M R I of the feet, लेकिन हम नहीं करा पाए क्योंकि पेशेंट जो है उतना इसकी इकोनॉमिक कंडीशन ठीक नहीं है कि जो एम आर आई करा पाए सात आठ हज़ार रुपये का। फिर मैंने इसको अल्ट्रासाउंड कराया, एक्सरे कराया। एक्सरे कराने का अल्ट्रासाउंड एक बेसिक इन्वेस्टिगेशन है, कोई फॉरेन बॉडी या कुछ तो नहीं है, बोन इन्वॉल्वमेंट नहीं है, इतना मुझे पता चल जाएगा। लेकिन early bony changes usually osteomyelitis के एमआरआई से ही चलते हैं। तो मैंने इनका एक्सरे करा के देखा तो बोन हमें नॉर्मल मिला और अल्ट्रासाउंड में कलेक्शन था। एग्जैक्टली हमने इनका ड्रेन किया, उस फुट का पूरा मैंने I N D किया, स्लफ डिब्राइडमेंट किया, उसकी वस्कुलरिटी चेक की, वस्कुलरिटी नॉर्मल था, एस पी ओ टू नॉर्मल था, आर्टेरियल ट्राइफेजिक नॉर्मल था, पेरिफेरल न्यूरोपैथी है इसको। मैं बता दूं कि डायबिटिक पेशेंट को जब भी पेरिफेरल न्यूरोपैथी होगा, पेरिफेरल न्यूरोपैथी का मतलब आप सुने होंगे कि पाँव में सुन्न हो जाना, पाँव में झनझनाहट होना, पाँव में चोट लग गया पता नहीं चलना, एग्जैक्टली इसको पेरिफेरल न्यूरोपैथी बोलते हैं। ऐसे पर्सन को 15% चांसेस होता है इन्फेक्शन होने का, 15% चांसेस होता है इस ऑस्टियोमाइलाइटिस होने का, 15% चांसेस होता है पाँव काटने का। तो एग्जैक्टली ये पेशेंट उसी में लाइक कर रही है, पेरिफेरल न्यूरोपैथी होके गई। इसको इनफैक्ट क्या हुआ कि कुछ चुभ गया कोई चीज़, लेकिन इस अगरबत्ती चुभ गया था इसको और इसको पता ही नहीं चला। ये ये सब प्रेजेंटेशन होता है डायबिटिक फीट का, फुट का। इसको पता नहीं चला। अगरबत्ती जलता हुआ अगरबत्ती किसी को टच कर जाए तो आप समझ सकते हैं कैसी सेंसेशन होगी, जिसे हम पेन बोलते हैं। इसको कुछ भी नहीं पता चला, पता चलने के, नहीं पता चलने के बाद धीरे धीरे इसका अल्सर फॉर्म किया और इसे बोलते हैं नेग्लेक्टेड लिम्ब। ये नेग्लेक्टेड लिम्ब है, इसका कोई केयर नहीं किया गया, विलेज में रहती है, अनअवेयर है और आ, मतलब कोई मैसेज भी नहीं है। तो इसी चीज़ के लिए हम आप लोग को बुलाएं कि ये मैसेज जाए और लोग इस चीज़ के लिए अवेयर हों। तो फिर क्या किया गया, इसका जब आई तो इसका ओटी में लिया मैंने, डेब्राइड किया, सब चीज़ किया। करने के बाद अल्सर अब हीलिंग फॉर्म में आ रहा है, हीलिंग फॉर्म में आ रहा है, अल्सर हील कर रहा है। इसका मॉर्निंग डायबिटीज़ 120 था और इवनिंग का थोड़ा सा हल्का सा अप रहता है। तो मैंने पहले इसको स्पेशली डॉक्टर्स के लिए जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके लिए बता रहा हूँ, पहले मैंने इनको टैबलेट पे लिया। टैबलेट का ये भी काम होता है कि पेरिफेरल रिसेप्टर्स को सेंसिटाइज कर देना, इंसुलिन को इम्प्रूव कर देना। तो पहले मैंने ओ पे दिया, फिर हॉस्पिटलाइज पेशेंट को शॉर्ट एक्टिंग इंसुलिन देते हैं जिसे ह्यूमन एक्ट्रापिड बोलते हैं, वो मैंने according to sliding scale fix किया, डायबिटिक डाइट पे लिया। उसके बाद मैं इसको धीरे धीरे ह्यूमन मिक्सटार्ड पे लाया हूँ कि डिस्चार्ज हम यूजुअली मिक्सटार्ड से करते हैं, टोटल कैलकुलेट करके टू थर्ड करके उसको दो में डिवाइड करके देते हैं और ओ पे हम इनको भेज रहे हैं। मॉर्निंग शुगर इनका फर्स्ट क्लास है, घाव।